आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को नियमित करने हेतु कोर्ट का आदेश जरूरी। हेलो एवरीवन, आंगनबाड़ी से जुड़ी लेटेस्ट खबरों में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आप लोगों को ग्रुप्स के द्वारा यह अखबार की कटिंग जरूर पहुंची होगी और आप लोग भी देख करके कंफ्यूज होंगे कि आखिर इस अखबार के कटिंग का मतलब क्या है। आइए मैं आप लोगों को विस्तार से समझाती हूँ कि इस अखबार के कटिंग का मतलब क्या है। सबसे पहले और कुछ समझ में आए या ना आए, यहाँ आप लोग देख सकते हैं कि आंगनवाड़ी वर्कर इन रेगुलर सर्विस, ठीक है। ये जो खबर निकल के आ रही है सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका बहनों के लिए बेहद ही खास है। एक सरकार यानी कि एक राज्य की सरकार ने अपनी आंगनबाड़ी वर्करों को बड़ा तोहफा दिया है। आंगनबाड़ी वर्करों के लिए बहुत बढ़िया काम किया है। आइए देखते हैं वो कौन सा राज्य है और उन्होंने आंगनबाड़ी वर्करों को क्या तोहफा दिया है। क्या इससे अन्य राज्यों की सरकारों की आंखें खुलेगी? क्या सभी सरकारें आंगनबाड़ी वर्कर के बारे में सोचेंगे? इसको मैं आप लोगों को विस्तार से समझाती हूँ। सबसे पहले देखिए हेडिंग देख लेते हैं। देश की आंगनबाड़ी कर्मचारियों के लंबे संघर्ष और आंदोलन को गुजरात हाई कोर्ट के 31 अक्टूबर 2024 के इस शानदार आदेश। यदि आप लोगों को लग रहा होगा कि यह जो है पुराना न्यूज़ है तो बिल्कुल नहीं, यह जो है एकदम लेटेस्ट न्यूज़ है, अक्टूबर 2024 की ही न्यूज़ है। देखिए इसमें कहा जा रहा है कि इस शानदार आदेश निर्णय से एक नया बल मिलेगा। इसमें गुजरात तथा देश की सभी आंगनबाड़ी कर्मचारियों को ग्रुप सी तथा ग्रुप डी के तहत केंद्र राज्य में सरकारी कर्मचारी के लिए पूरी तरह योग्य माना है। यानी कि इस सरकार ने, गुजरात की जो सरकार है, उन्होंने केंद्र और राज्य दोनों में सरकारी कर्मचारी के लिए पूरी तरह योग्य माना है। कोर्ट ने कहा है कि छः महीने के अंदर केंद्र तथा राज्य सरकार इन्हें पूर्णकालिक सरकारी कर्मचारी का दर्जा घोषित करें। आप लोग ध्यान दीजिएगा बहनों, आप लोगों के लिए यह जो खबर है बेहद ही ज़रूरी खबर है। जब आप लोग यहाँ समझ ही रहे हैं कि राज्य सरकार को भी कोर्ट ने आदेश दे दिया है और केंद्र सरकार को भी, तो केंद्र सरकार के अंदर तो समस्त राज्य की आंगनबाड़ी सेविका सहायिका बहनें आ रही हैं। चौदह पंद्रह लाख टोटल जो हमारी आंगनबाड़ी वर्कर हैं सभी आ जा रही हैं। देखते हैं कि क्या कहा जा रहा है, ठीक है। तत्काल न्यूनतम वेतन का भुगतान करें। जस्टिस निखिल कुरियन के इस आदेश से गुजरात की एक लाख तथा देश की लगभग 24 लाख आंगनबाड़ी कर्मचारियों को लाभ होगा। यानी कि सेविका और सहायिका दोनों को मिलाकर के 24 लाख आंगनबाड़ी कर्मचारियों को लाभ मिलेगा। मैं आप लोगों को बता दूं, अभी लगभग लगभग 30 से 31 लाख के अंदर पूरे भारत में आंगनबाड़ी वर्करों की स्थिति है, ठीक है। अब देखते हैं, कोर्ट ने कहा है कि सरकार और आंगनबाड़ी के बीच सीधा नियोक्ता कर्मचारी का रिश्ता है। बिहार आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ की प्रदेश अध्यक्षा गीता एवं सलाहकार राम सागर शाह द्वारा गुजरात हाई कोर्ट के निर्णय की खुशी पूर्वक स्वागत किया गया है। मैं आप लोगों को बता दूं कि इस गुजरात हाई कोर्ट के आदेश का हम समस्त पूरे भारतवर्ष की आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका बहनें तहे दिल से हम लोग उनका शुक्रिया अदा करते हैं और तहे दिल से इस सरकार की हम लोग जो है कि बधाई देते हैं कि इन्होंने आंगनबाड़ी वर्कर्स के बारे में इतना अच्छा सोचा। और यदि मैं आप लोगों को इस बात का पूरा आश्वासन दे देना चाहती हूँ कि यदि गुजरात सरकार ने सेविकाओं को परमानेंट करने का काम कर दिया तो कोई भी सरकार ऐसी नहीं है, किसी भी राज्य की सरकार ऐसी नहीं है जो सेविकाओं को परमानेंट नहीं करे। इसलिए सभी आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका वर्कर से ये हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि हम सभी मिलकर के अपने काम का ईमानदारी पूर्वक निर्वहन करते रहें, क्योंकि आप लोगों को भी पता है कि कभी-कभी सब्र का फल मीठा होता है। हालांकि हमारी बहुत सारी बहनें सब्र करते करते रिटायर हो चुकी हैं, बहुत सारी बहनें एक्सपायर भी हो चुकी हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है यह परियोजना 1975 से चल रहा है और 1975 से लेकर के आज तक आंगनबाड़ी सेविकाओं की स्थिति बद से बदतर बनी ही हुई है। हालांकि कुछ राज्यों में आंगनबाड़ी सेविकाओं की स्थिति अच्छी है, सहायिकाओं की स्थिति अच्छी है, कहीं पंद्रह हज़ार कहीं बीस हज़ार इस प्रकार से मानदेय है, जिससे कुछ न कुछ तो हम बिहार और उत्तर प्रदेश की आंगनबाड़ी वर्करों से वहाँ की स्थिति अच्छी है। लेकिन यह गुजरात सरकार की तरफ से बहुत ही अच्छी पहल निकल के आई है, इसलिए मैं सभी बहनों से रिक्वेस्ट करूँगी आने वाले मेरे नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने हर एक राज्य के हर एक ज़िले के ग्रुप में शेयर करें, ताकि सभी बहनों को पता चल सके कि गुजरात सरकार ने आंगनबाड़ी वर्करों के लिए क्या उपहार दिया है, क्या किया है, और हम भी इस कड़ी में लगे रहें, क्योंकि आप लोगों को पता है कि जानकारी सेविकाओं सहायिकाओं तक सही जानकारी सभी लोग नहीं पहुंचा पाते हैं। मेरा मकसद यही रहता है कि मैं आप लोगों तक जो भी वीडियो लेकर के आया हूँ एकदम सच्ची और सटीक लेकर के आऊँ, इसलिए वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन।